चार सौ अट्ठानवे के मामलों में पति पत्नी की शादी को कितने साल निकल चुके हैं, पत्नी ने कितने साल के बाद जाकर के कंप्लेंट फाइल करी, इसका बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंस है। साथ ही पत्नी क्या आरोप लगा रही है, क्या आरोप बहुत ही स्पेसिफिक हैं, किसने क्या अत्याचार किया, इसके बारे में क्या विस्तार से बताया गया है। अगर पति पत्नी का ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज़ हो चुका है और उसके बाद फिर से पत्नी सिमिलर एलिगेशन लगाती है, तब भी पत्नी की कंप्लेंट को शक के दायरे में लाया जा सकता है। आज हम एक ऐसी जजमेंट को डिस्कस करेंगे जहां पर कोर्ट ने पति का साथ दिया और पत्नी के चार सौ अट्ठानवे को चलाने से मना कर दिया, चार सौ अट्ठानवे को ख़त्म कर दिया, खारिज कर दिया। नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां मिलती है आपको सही लीगल नॉलेज और सही लीगल एडवाइस। दोस्तों, बहुत बार ये देखने में आता है कि पत्नी पति के ऊपर अत्याचार के आरोप लगाती है, पति के खिलाफ चार सौ अट्ठानवे की कंप्लेंट या डीवी एक्ट का केस फाइल कर देती है, लेकिन बाद में कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है, सेटलमेंट हो जाती है, पत्नी केस विड्रॉ कर लेती है, लेकिन इसके कुछ समय के बाद पत्नी फिर दोबारा से सेम आरोप लगाकर पति के ऊपर FIR करा देती है या चार सौ अट्ठानवे का केस फाइल कर देती है। क्या इस तरह से पत्नी को आज़ादी मिलनी चाहिए कि वो पति के खिलाफ बार-बार सिमिलर आरोप लगा सके? अगर पति पत्नी के बीच में छोटी मोटी कहा सुनी होती है, लड़ाई झगड़ा होता है, तो पत्नी इमीडिएटली बिना सोचे विचारे पति और उसके परिवार वालों के खिलाफ चार सौ अट्ठानवे की कंप्लेंट फाइल कर देती है। कोर्ट भी इस बात को समझने लगी है कि पत्नी बिना कारण के छोटी मोटी बातों को बढ़ा चढ़ा करके चार सौ अट्ठानवे के दायरे में लाने की कोशिश करती है और इसी वजह से चार सौ अट्ठानवे का कानून मिसयूज होता है। दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपने वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए। इनकेस आपकी कोई भी लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप अर्जेंटली मुझसे बात करना चाहते हैं, अपने मैटर को डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप Callme4 App का इस्तेमाल कर सकते हैं या मुझसे ईमेल से वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। दोस्तों, इस केस में पति पत्नी की शादी सन दो हज़ार बारह में हुई, उनके घर दो बच्चे भी हुए। पत्नी का आरोप था कि शादी के कुछ समय तक तो पति ने कोई भी अत्याचार नहीं किया, पत्नी को सही तरीके से रखा, उसे मेंटेन किया, लेकिन धीरे-धीरे पति का बर्ताव चेंज होने लगा और पति ने पत्नी को तंग करना शुरू कर दिया, उस पर अत्याचार करना शुरू कर दिया।
पति ने ट्रक खरीदना था तो पति ने पैसे के लिए पत्नी को तंग करने लगा और पत्नी से दो लाख रुपए की डिमांड भी करी। पति के साथ साथ पति के माता पिता और भाई भी पत्नी पर अत्याचार करने लगे। दोस्तों, ज़्यादातर केसेस में इसी तरह के स्टैंडर्ड आरोप लगाए जाते हैं, लेकिन इस केस में एक इंपॉर्टेंट बात यह भी थी कि पत्नी ने सन 2019 में पति के खिलाफ घरेलू हिंसा यानी कि डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के तहत भी केस फाइल किया था, जो कि सन 2020 अगले ही साल सेटलमेंट हो गई थी, पति पत्नी ने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया था, जिसके चलते पत्नी ने अपने डीवी के केस को विड्रॉ कर लिया था। लेकिन दोस्तों, इसके बाद पत्नी ने 2021 में दोबारा से पति के खिलाफ सिमिलर आरोप लगाए, चार सौ अट्ठानवे की कंप्लेंट फाइल करी, जिसके बेसिस पर FIR रजिस्टर की गई। FIR में पति के साथ साथ पति के माता पिता और भाई का भी नाम था। पुलिस इन्वेस्टिगेशन करके कोर्ट में चालान पेश कर देती है। दोस्तों, इसके बाद सभी आरोपियों के द्वारा हाई कोर्ट में क्वैशिंग पिटीशन फाइल की जाती है। दोस्तों, हाई कोर्ट के सामने पति पक्ष का कहना था कि पत्नी ने झूठी कंप्लेंट करी है, पत्नी के जितने भी एलिगेशन हैं वो झूठे हैं, मनगढ़ंत है। 2012 में शादी हुई थी और 2020 में यानी कि तकरीबन आठ साल तक पत्नी ने दहेज मांगने के एलिगेशन नहीं लगाए, ना ही कोई मारपीट के एलिगेशन लगाए। पत्नी ने कानून का दुरुपयोग किया है, पति के साथ साथ बाकी family members को भी इसमें फंसा दिया है, जबकि उनका पति पत्नी के लड़ाई झगड़े से किसी भी तरह का कोई लेना देना नहीं था। पत्नी ने सन 2019 में सेम एलिगेशन के साथ डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट की कंप्लेंट फाइल करी थी, जो कि बाद में कॉम्प्रोमाइज हो गया था, सेटलमेंट हो गई थी, जिस वजह से पत्नी ने उस कंप्लेंट को विड्रॉ कर लिया था। और अब बिल्कुल सिमिलर एलिगेशन लगा करके पत्नी ने दोबारा से चार सौ अट्ठानवे की कंप्लेंट फाइल कर दी है। दोस्तों, पति पक्ष का ये भी कहना था कि अगर चार सौ अट्ठानवे की FIR को जो उसमें एलिगेशन दिए हैं उनको सही भी मान लिया जाए तो भी पति और उसके परिवार वालों के खिलाफ कोई भी अपराध नहीं बनता है, केस चार सौ अट्ठानवे के दायरे में आता ही नहीं है। जितने भी विटनेसेस पुलिस वालों ने बनाए हैं सभी पत्नी के family members हैं और पत्नी ने जितने भी आरोप उसमें लगाए हैं वो बहुत ही जनरल हैं, वेग हैं, कोई भी एलिगेशन स्पेसिफिक नहीं है और किसी भी एलिगेशन में कोई भी डिटेल्स नहीं दी गई हैं। इवन जो विटनेसेस हैं उनके द्वारा भी ये नहीं बताया गया, कोई पर्टिकुलर्स नहीं दिए गए कि किस तरह से पत्नी के साथ अत्याचार होता था, किस तरह से पत्नी को तंग किया जाता था। दोस्तों, दूसरी तरफ पत्नी का कहना था कि उसने सेटलमेंट की वजह से डीवी एक्ट के केस को विड्रॉ तो कर लिया था, लेकिन पति के द्वारा दोबारा से पत्नी पर अत्याचार किया गया, जिस वजह से उसने मौजूदा चार सौ का केस फ़ाइल किया। दोस्तों, हाई कोर्ट ने FIR और विटनेसेस की स्टेटमेंट को बड़े ध्यान से पढ़ा। हाई कोर्ट ने इस बात को इंपॉर्टेंस दी कि शादी के आठ साल तक पत्नी ने किसी भी तरह की कोई कंप्लेंट पति या उसके परिवार वालों के खिलाफ नहीं करी थी। ये पॉइंट पति के पक्ष में जा रहा था। दोस्तों, जब पत्नी ने डीवी एक्ट का केस विड्रॉ किया था, उस टाइम ये मेंशन किया गया था कि पत्नी पिछले दस महीने से अपने ससुराल में रह रही है और पति के द्वारा या उसके इन के द्वारा उसे किसी भी तरह से तंग नहीं किया गया है, उस पर अत्याचार नहीं किया गया है। दोस्तों, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन थी जो कि डीवी केस को विड्रॉ करते समय कोर्ट ने मेंशन करी थी और केवल पाँच महीने के बाद ही पत्नी ने दोबारा से पति और उसके परिवार वालों के खिलाफ चार सौ अट्ठानवे की FIR दर्ज करा दी थी। दोस्तों, हाई कोर्ट ने यह भी ऑब्जर्व किया कि FIR में पत्नी ने जो भी एलिगेशन लगाए थे, जो भी आरोप लगाए थे, वो बहुत ही जनरल थे, वेग थे और किसी भी तरह के कोई डिटेल्स उसमें मेंशन नहीं की गई थी। पति के परिवार वालों पर भी जो आरोप लगाए गए थे वो बहुत ही सामान्य थे और जनरल थे। और अगर चार सौ अट्ठानवे की कंप्लेंट को और डीवी एक्ट की कंप्लेंट को कंपेयर करें तो दोनों के ही एलिगेशन बिल्कुल सेम थे, सिमिलर एलिगेशन थे। दोस्तों, हाई कोर्ट ने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की important landmark judgment Preeti Gupta versus state of Jharkhand का और Kahkashan versus state of Bihar का हवाला देते हुए ये कहा कि पत्नी ने जो एलिगेशन लगाए हैं, जो आरोप लगाए हैं, वो चार सौ अट्ठानवे के दायरे में आते ही नहीं हैं। हाई कोर्ट ने क्लियर किया कि जहां पर पत्नी सामान्य और वेग एलिगेशन लगाती है, इससे पता लगता है कि पत्नी पति और उसके परिवार वालों को फंसाने के लिए झूठे आरोप लगा रही है। दोस्तों, इन सभी बातों को देखते हुए हाई कोर्ट ने पति के पक्ष में फैसला सुनाया, पति की क्वैशिंग पिटीशन को अलाउ किया और पत्नी की चार सौ अट्ठानवे की कंप्लेंट को, FIR को खारिज किया, ख़त्म किया। दोस्तों, इस केस, इस जजमेंट पर आपके क्या विचार हैं ज़रूर शेयर कीजिएगा। यदि आपकी कोई लीगल समस्या है, लीगल प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। इस जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और अपने केस के फैक्ट्स के अनुसार यूज़ भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।